देश में कुरोना वायरस से चौधी मौत पंजाब का रहने वाल था शक्स धीरे धीरे पैर पसा रहे कुरोना वायरस से एक और शक्स की मौत हो गई है देश में कुरोना से जान गवाने वालों की संख्या अब चार हो गई है ताजा मामना पंजाब के नमाज सेब जीले का है जहां 72 साल एक बुजूर की मौत हो गई वो इटली होते हुए जर्मनी से लोटा था शर्ष की मौत के बाद गाउं को सील कर दिया गया है साथ ही जिस डॉक्टर की देख रेक में उनका इलाज चल रहा था उन्हें भी होम कोरे टाइम कर दिया गया है बता दे कि देश की विविन हिस्सों में कोरोना वाइरस के 18 नए मामले सामने आ गए है भारत में इससे संक्रिमित लोगों की संख्या गुरु वार को 179 हो गई स्वास्त्र मंत्राले के अनुसार इन लोगों में 25 विदेशी नागरिक भी शामिल है जिन में ऐसे 17 इटली, 3 फिलिपिन, 2 ब्रेटन और कनाड़ा, इंडोनेशिया तथा सिंगापूर्ट से एक-एक नागरिक है इन आकड़ों में दिल्ली, करनाटक और महरास्ट में वायरस से मारे गए 3 लोग में शामिल है स्वास्त्र मंत्राले के अधिकार, अधिकारी ने कहा भारत में COVID-19 से अभी 151 लोग संक्रिमित है उन्होंने बताया कि अन्ये 15 लोग वो हैं जो ठीक हो गए हैं या उन्हें छुट्टी दे दी गई है जबकि 3 लोगों की मौत हो गई है जी हाँ, ये चौथी मौत है, जो की हमारे देश में भारत में चौथी मौत है आपको बता देते हैं, दुनिया भर में कुरोना वाइरस महामारी से 8,800 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है इनमे से यूरोप में मरने वालों लोगों की संख्या जो है, वो है 4,134 जबकि एशिया में 3,416 है पिछले 24 घंडे में इस वाइरस से और 712 लोगों की मौत हो गई और संक्रिमिक लोगों की संख्या 90,213 है यूरोप में COVID-19 तेजी से फैल रहा है गौर तलब है कि कुरोना वाइरस की शुरुवा दिसंबर 2019 में चीन के मुहान से वही थी हम आपको बता दे कि आप बिल्कुल भी डर्य मत स्वस्त रहिए अपना खयाल रखिए भी भड़ वाले इलाक में प्लीस जादा से जादा जाने से बचे सैनिटाइजर का इसमाल करे अपना ध्यान रखे धन्यवाद